नमस्कार दोस्तों, स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। जैसे कि दोस्तों 4 दिसंबर को MCD ELECTION 2022 दिल्ली में होने वाले हैं, तो इस दिन क्या ड्यूटीज़ होने वाली हैं Presiding ऑफिसर्स की, पोलिंग ऑफिसर्स 1 की, पोलिंग ऑफिसर्स 2 की एंड पोलिंग ऑफिसर्स 3 की, जानते हैं इस वीडियो में। बहुत ज़्यादा लंबी ये वाली वीडियो नहीं होने वाली है, बहुत ही शॉर्ट तरीके से यहाँ पर आप लोगों को एक्सप्लेन किया जाएगा कि क्या ड्यूटीज़ हैं प्रिजाइडिंग की। तो ओवरऑल इंचार्ज होता है पोलिंग स्टेशन का प्रिजाइडिंग, हम सभी को पता है। Set up the polling station as per specifications, जिस तरह की गाइडलाइंस दी गई हैं उस तरह से पोलिंग स्टेशन को सेटअप करने का काम प्रिजाइडिंग का रहेगा। Conduct mock poll to ensure the demonstrate to the polling agents that the EVM is in perfect working condition. एक मॉक पोल को कंडक्ट कराना होगा और उन लोगों की पहुंच में पोलिंग एजेंट्स की सहायता से उन लोगों की उपस्थिति में देखना होगा कि ईवीएम सही कंडीशन में है और सही से काम कर रहा है। इसके बाद है कि जो टाइम वोटिंग के लिए दिया गया है उसी फिक्स घंटों में, उसी फिक्स टाइम के अंदर पोल को कंडक्ट कराना भी जिम्मेदारी होगी Presiding ऑफिसर की। नेक्स्ट है at regular intervals check the balloting units. तो Presiding ऑफिसर को समय समय पर बैलेट यूनिट भी चेक करते रहना है, ये इंश्योर करने के लिए कि मशीन के साथ किसी तरह की कोई छेड़छाड़ तो नहीं की गई है। नेक्स्ट है the voters already in queue at the time fix for close of poll will be allowed to vote. इस चीज़ के लिए भी जब वोटिंग टाइम ख़त्म होने वाला होगा तो उससे पहले ही Presiding ऑफिसर को लाइन में जो वोटर आए हैं उनको बता देना होगा कि इतने बजे वोटिंग जो है ख़त्म हो जाएगी और जितने लोग अंदर आ पाएंगे सिर्फ वही वोट डाल पाएंगे। तो ये कार्य भी Presiding ऑफिसर का होगा। Ensure that the poll is duly closed at the end of the polling hour as per the prescribed. इस चीज़ को जो है प्रिजाइडिंग को श्योर करना है कि जो टाइम दिया गया है उसके अंदर ही वोटिंग प्रोसीजर चलता रहे और ईवीएम का जो क्लोज बटन है उसको प्रेस कर दिया जाए। इसके बाद ensure that all the seal units, जो भी सील यूनिट्स हैं और इलेक्शन रिकॉर्ड है वो हैंडओवर करने का काम भी आ, किसका, Presiding ऑफिसर का होगा और वो हैंडओवर करना होगा रिटर्निंग ऑफिसर को रिसेप्शन सेंटर में। ये वाला काम होगा Presiding ऑफिसर का। अब इसके बाद बात करते हैं कि फर्स्ट पोलिंग ऑफिसर का क्या काम होगा। तो फर्स्ट पोलिंग ऑफिसर के लिए keep marked copy of electoral roll. अच्छा देखिए, मैं एक बात बता दूं कि जब वहाँ पे इलेक्शन होगा तो काम तो टीम ही एक साथ करेगी, ज़रूरी नहीं है कि जो काम ऐसे प्रिजाइडिंग को दे दिया या जो पोलिंग ऑफिसर 1 का हो गया, इलेक्शन तो सहयोग से ही कंप्लीट किया जाएगा। लेकिन फिर भी जो जो काम डिपार्टमेंट ने दिए हैं ऑफिसर्स के लिए यहाँ पर, उसकी बात हम इस वीडियो में कर रहे हैं। तो फर्स्ट पोलिंग ऑफिसर के पास एक मार्क्ड कॉपी होगी इलेक्टोरल रोल की।
जिसके अंदर जो लोग एब्सेंट हैं या जो लोग शिफ्ट हो गए हैं या जिनकी मृत्यु हो गई है उनको मार्क किया गया है। Responsible for voters identification using identification documents. जो वोटर वोट डालने के लिए आए हैं उनके डॉक्यूमेंट्स को चेक करने का करने का कार्य पोलिंग ऑफिसर फर्स्ट का होगा। और वो जो डॉक्यूमेंट्स हैं जिनसे वो चेक करेंगे वो होंगे PVS, EPIC, any one of the identification documents. ये दोनों कॉपी होंगी किसके पास? पोलिंग ऑफिसर फर्स्ट के पास। और इसी डॉक्यूमेंट्स में से टैली करना होगा जो आइडेंटिफिकेशन वोटर्स लेकर के आए हैं। थर्ड, प्लीज़ इग्नोर माइनर। अच्छा देखिए, जो छोटी छोटी गलतियां होंगी उनको इग्नोर करना है, ठीक है। Shall read loudly serial number and the name of the elector. जो भी वोटर वोट डालने के लिए आए हैं तो उनका जो सीरियल नंबर है उसको ज़ोर से बोलने का काम भी फर्स्ट पोलिंग ऑफिसर का होगा। एक डायगोनल लाइन बॉक्स में क्रिएट कर देनी है, मार्क कर देनी है जो वोटर आएंगे। Shall encircle the serial number with diagonal lines, mark copy in case of female voters. Same ऐसा ही फीमेल वोटर्स के साथ करना है और सेम ऐसा ही ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर वोटर्स आएंगे उनके साथ भी करना है। इसी के साथ ही साथ एक रिकॉर्ड मेंटेन करना है मेल एंड फीमेल का, कितने मेल आए हैं कितने फीमेल आए हैं, इसका डाटा रखने का काम भी पोलिंग ऑफिसर फर्स्ट का होगा। अब किस तरह से लगाना है ये आप यहाँ पर देख लीजिए। ये एक कॉपी अटैच की गई है इलेक्टोरल रोल की, जिसके अंदर एपिक नंबर यहाँ पर दिया गया है। किस तरह से डायगोनल लगाना है ट्रांसजेंडर, फीमेल्स या फिर मेल के लिए, ये एक कॉपी है जो यहाँ पर आप लोगों के लिए लाई गई है फॉर एग्जाम्पल्स। अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होंगे जिनका मिलान आपको करना है, तो सबसे पहले in case of electorals voting on the basis of the EPIC it is sufficient that the letter EP denoting EPIC. तो एपिक से और ईपी से उन लोगों का मिलान करना है। और जो इलेवन ए का जो कॉलम है उसके अंदर उसको नेसेसरी, मतलब आवश्यक, नॉट नेसेसरी तो राइट, मतलब अगर वही वाली वोटर आइडेंटिफिकेशन है जो मेंशन की गई है एपिक में और ईपी में, तो उसको तो नहीं लिखना है। लेकिन अगर कोई आइडेंटिफिकेशन अलग से आई है, कोई जिसका, जिसको इंक्लूड नहीं किया गया है ईपीआईसी में और ईपी में, तो उसको हमको लिखना होगा इलेवेंथ ए में। तो if the voter is using any other form of identification, ये वही बात यहाँ पर बताई गई है।
कि अगर आइडेंटिफिकेशन जो है वो ईपीआईसी और ईपी में नहीं है तो जो भी आइडेंटिफिकेशन इलेक्टर लेकर के आया है उसके लास्ट के फोर डिजिट्स को ही मेंशन करना है, पूरे नंबर को मेंशन नहीं करना है। इसी के साथ ये है कि अगर वोटर आया है अपने ईपीआईसी के साथ लेकिन उसका जो नंबर है वो रोल में नहीं है तो फिर वो इस कंडीशन में वोट नहीं दे पाएगा। इस चीज़ का ध्यान भी रखना है पोलिंग ऑफिसर फर्स्ट को। Voter slip distributed by BLO is not valid identify identity documents. इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि वोटर स्लिप जो बीएलओ ने दी है वो एक आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स नहीं होता, जो गाइडलाइंस दी गई हैं उनके अकॉर्डिंग। अब इसी के साथ देख लेते हैं कि कौन-कौन सी आइडेंटिफिकेशन को यहाँ पर माना जाएगा। तो सबसे पहले तो वोटर आईडी कार्ड ही हो गया, ठीक है, स्मार्ट कार्ड, पासपोर्ट, जॉब का अगर किसी का कोई कार्ड बना हुआ है, driving licence, health insurance, service identity card, pension का कोई डॉक्यूमेंट्स है, पासबुक है, इसके अलावा कोई ऑफिशियल आइडेंटिटी कार्ड है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, तो इन डॉक्यूमेंट्स को हम लोग यूज़ करेंगे आइडेंटिफिकेशंस के लिए। इसी के साथ अब देख लेते हैं कि सेकंड पोलिंग ऑफिसर का क्या काम रहेगा, क्या ड्यूटीज़ रहेंगी। तो जो सेकंड पोलिंग ऑफिसर है वो एक तो इंचार्ज रहेगा किसका, इंक का, और एक रजिस्टर है इलेवेंथ ए का, तो इलेवेंथ ए रजिस्टर का इंचार्ज होगा, इंक का इंचार्ज होगा और वोटर स्लिप्स का इंचार्ज होगा। तो हियर्स द सीरियल नंबर, जो सीरियल नंबर पोलिंग ऑफिसर वन बोलेंगे उसको सुनना है। Name of the elector read aloud by the first polling officer. Second, shall enter the serial number of the elector in the column two eleven A. जो रजिस्टर उनको दिया गया है इलेवन ए का, उसके सेकेंड कॉलम में सीरियल नंबर जो है लिखना है वोटर का। Enter the last four digit of ID column तीन। कॉलम तीन में लास्ट चार डिजिट्स लिखनी है जो भी आ, मतलब आइडेंटिटी के लिए वो डॉक्यूमेंट्स लेकर के आया है electoral. Four, apply ink, ink लगानी है और हम सभी को पता है कि इंक लगानी है बाएं हाथ की पहली उंगली में, यानी तर्जनी उंगली में, जो बायां हाथ है, उल्टे हाथ की तर्जनी उंगली में इंक लगानी है अच्छे से। ऑब्टेन फुल सिग्नेचर, सिग्नेचर लेना है किसका, जो वोट डालने आया है, अगर सिग्नेचर नहीं है तो थंब इम्प्रेशन लेना है और ये इलेवेंथ ए के फोर्थ कॉलम में लेना है। ध्यान रखिए सेकंड कॉलम में हमें सीरियल लिखना है, थर्ड कॉलम में जो आइडेंटिटी लेकर आया है, डॉक्यूमेंट्स लेकर आया है, उसकी लास्ट की फोर डिजिट लिखनी है और तीसरे कॉलम में उससे साइन कराना है और थंब इम्प्रेशन लेना है। Six, fill sign and issue the voter slip, एक साइन करके वोटर स्लिप इशू करनी है इलेक्टर को।
जो इलेक्टर यानी कि वोटर उस स्लिप को दे देगा थर्ड पोलिंग ऑफिसर के पास जब वो वोट डालने के लिए जाएगा। तो अब ये है कि इंक लगाने का तरीका क्या है। तो सबसे पहला तरीका तो यही है कि जो उल्टा हाथ है उस उल्टे हाथ की तर्जनी उंगली, पहली उंगली में इंक लगानी है। अगर उसके पास उल्टे हाथ की पहली उंगली नहीं है तो वो उस हाथ की किसी भी उंगली पर इंक लगा सकता है। अब मान लीजिए उसके पास बायां हाथ नहीं है तो जब उस सीधे हाथ की तर्जनी उंगली यानी फर्स्ट फिंगर पे लगाना है। और जब आ, आ, समझ लीजिए सीधे हाथ की फर्स्ट फिंगर नहीं है या कोई भी फिंगर कोई भी फिंगर अवेलेबल नहीं है, उसके पास हाथ नहीं है, तो फिर उसके आ, हाथ का जो बचा हुआ हिस्सा है उसके सिरे पर इंक लगाना है, लेकिन इंक ज़रूर लगाना है। ये एक तरीका यहाँ पर दिखाया गया है कि इंक को किस तरह से फर्स्ट फिंगर पर किस तरह से इंक को लगाना है, तो अच्छे से मार्क करना है। इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जो आ, ये काम पोलिंग ऑफिसर थ्री करेंगे, टू भी देख सकते हैं कि वो इंक लगाने के बाद उसको जल्दी से पोंछ ना दें। रजिस्टर ऑफ वोटर्स का एक एग्जाम्पल यहाँ पर आप लोगों के लिए लाया गया है कि किस तरह से हम लोगों को उसका सीरियल नंबर लिखना है। सेकंड में जो सीरियल नंबर है वो लिखना है। थर्ड आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि फोर डिजिट्स लिखनी है और फोर में साइन कराना है और रिमार्क करना है फाइव में यदि कोई रिमार्केबल पर्सन आता है तो। ठीक है, तो ये था पोलिंग ऑफिसर सेकंड का काम। अब है पोलिंग ऑफिसर थर्ड का। पोलिंग ऑफिसर थर्ड जो इंचार्ज होता है वो ईवीएम और कंट्रोल यूनिट, ईवीएम की कंट्रोल यूनिट का इंचार्ज होता है। तो उसके पास क्या है, जो वोटर स्लिप दी जाती है, देखिए थर्ड सेकंड जो पोलिंग ऑफिसर क्या होता है, वो जैसे ही उसके पास इलेक्टर आता है, वोटर आता है, वो वो नाम को ध्यान में रखता है जो पोलिंग ऑफिसर वन ने दिया होता है। इसी तरह से पोलिंग ऑफिसर सेकंड उसको एक स्लिप देता है और उसी स्लिप का ध्यान रखना होता है पोलिंग ऑफिसर थ्री को। तो वो स्लिप को लेना है, ध्यान से देखना है, वेरीफाई करना है, इंक देखना है कि उसके हाथ में है कि नहीं है, और अगर लगता है कि इंक नहीं है, उसने पोंछ दी है, तो उसको दोबारा से इंक लगवाने के लिए भेजना है। इसके अलावा उसको बोलना है कि अपने हाथ को, मतलब अपने थंब को अच्छे से साफ कर ले किसी कपड़े से या गीले पानी से, तो जिससे कि अच्छे से वोटिंग की जा सके। बैलेट बटन प्रेस करने का काम पोलिंग ऑफिसर थ्री का होगा कंट्रोल यूनिट की। और इसी के साथ उसको ये भी देखना है कि सही से बटन प्रेस हो गया है, लाइट बंद हो गई है। जब लाइट बंद हो जाएगी उसके बाद ही सेकंड जो इलेक्टर आया है उसको भेजना है किसके लिए, वोटिंग के लिए। ठीक है, तो ये वाले जो काम होंगे वो होंगे आ, आ, किसके, पोलिंग ऑफिसर थ्री के।
इसी के साथ ही साथ एक चीज़ और पोलिंग ऑफिसर थ्री को करनी है कि जब भी ओवरऑल डेटा प्रिजाइडिंग मांगेंगे तो उनको मशीन में देख करके ऑल ओवर डेटा भी प्रोवाइड कराना होगा प्रिजाइडिंग को कि कितने आ, मतलब वोट हो चुके हैं या कितना मशीन शो कर रही है। इसके बाद ये क्या रहता है, बीच बीच में टैली होता रहता है, इससे कि कुछ गलत तो नहीं जा रहा है। अब कौन कौन से पर्सन हैं जो पोलिंग स्टेशन पर आ सकते हैं, ये भी एक इम्पोर्टेंट बात है। तो सबसे पहले तो पोलिंग ऑफिसर्स ही जा सकते हैं और वो सभी कैंडिडेट जा सकते हैं जो कि आए हैं इलेक्शन के लिए, मतलब वोट के लिए, वोट डालने के लिए आए हैं और वो सही हैं, मतलब ऑथराइज्ड हैं, अपनी आइडेंटिफिकेशन के साथ आए हैं। इसके अलावा कुछ मीडिया पर्सन को भी जो कमीशन है वो ऑथराइज करता है, तो मीडिया पर्सन भी आ सकते हैं, पब्लिक सर्वेंट्स भी आ सकते हैं, ऑब्जर्वर्स की टीम भी आ सकती है, micro observer, videographer, photographer sensitive polling stations पे जा सकते हैं, एलो किया गया हो तो। इसके अलावा कोई भी महिला के गोद में छोटा बच्चा भी जा सकता है, छोटा है, और वो सभी लोग जैसे जो चलने में असमर्थ हैं, खुद से खुद को कैरी नहीं कर सकते हैं, तो उनके सपोर्ट में उनके साथ भी कोई एक व्यक्ति जा सकता है। कोई ब्लाइंड व्यक्ति है उसकी हेल्प करने के लिए भी कोई व्यक्ति एंटर कर सकता है। तो ये थे आइडेंटिफिकेशंस कि हमको किन किन लोगों को अंदर भेजना है, अंदर बुला सकते हैं पोलिंग बूथ में। तो ये थी आ, पूरी की पूरी ड्यूटीज़। इसके अलावा कुछ नहीं करना है, बहुत अच्छे से इलेक्शन होने वाले हैं, आ, हम सभी लोग इसको बहुत अच्छे से कर लेंगे, उम्मीद करते हैं। तो इसी के साथ मेरी वीडियोस को बहुत ज़्यादा लोगों तक शेयर करने का काम आप सभी का है, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले इसी तरह की और वीडियोस को बनाने के लिए। इसी के साथ शिक्षा प्रवाह पर स्टूडेंट्स देख सकते हैं अपने model test paper, sample papers, अपने सब्जेक्ट का syllabus, exam related informations, answer keys, ETC. Thank you for watching.